कल पर सबसे कम निर्भर रहने वाला व्यक्ति कल से सबसे अधिक प्रसन्नता के साथ मिलने जाता है बुद्धिमान व्यक्ति तिरसकार से बचने के लिए प्रसिध्धि के बारे में सोचता है भए उत्पन्न करने वाला मनुष्य भए से मुक्त नहीं हो सकता जो आपके पास नहीं है उसकी इच्छा करके जो आपके पास है उसे खराब न करें मृत्यू इसलिए सबसे भयानक बुराई हमारे लिए कुछ भी नहीं है यह देखते हुए कि जब हम होते हैं मृत्यू नहीं आती है और जब मृत्यू आती है तो हम नहीं होते हैं जो थोड़े से संतुष्ट नहीं है, वह किसी भी चीज से संतुष्ट नहीं है मृत्यू हमें चिंतित नहीं करती, क्योंकि जब तक हमारा अस्तित्व है, मृत्यू यहां नहीं है, और जब यह आता है, हम अब मौजूद नहीं है अच्छे से जीने की कला और अच्छे से मरने की कला एक ही है जो आपके पास नहीं है उसकी इच्छा करके जो आपके पास है उसे खराब न करें सबी दोस्ती अपने आप में वांचनिय है हालाンकि यह मदद की आवश्यक्ता से शुरू होती है रोज रोज अपने रिष्टों में खुश रहने से आप में हिम्मत नहीं आती आप इसे कठिन समय से बचे रहने और विपरीद परिस्थितियों को चुनौती दे कर विकसित करते हैं मूर्ख की सम्रिध्धि से बुद्धिमान का दुर्भाग्य अच्छा है बिना मित्र के खाना पीना, शेर और भेडिये की तरह खा जाना है जितनी बड़ी कठिनाई, उतनी ही अधिक उस पर विजय प्राप्त करने की महिमा खाली है दार्शनिक का तर्क, जो किसी भी मानविये पीडा को दूर नहीं करता है अमीर होना अंत नहीं है, बलकि केवल एक बदलाव है, चिन्ताओं का ध्यान आकर्शित किये बिना अपना जीवन जीए जब आप मरेंगे, तो आपका दिमाग आपके शरीर से भी तेज चला जाएगा जिन चीजों की आपको वास्ताव में आवश्यक्ता है, वे कम हैं और आसानी से मिल सकती है लेकिन जिन चीजों की आप कलपना कर सकते हैं, वे अनंत हैं और आप कभी भी संतुष्ट नहीं होंगे कुशल पाइलट टूफान और तूफान से अपनी प्रतिष्ठा हासिल करते हैं खुश रहना यह जानना है कि कैसे कम से संतुष्ट रहना है सब कुछ ऐसे करें जैसे कोई आपको देख रहा हो जो थोड़ा बहुत नहीं पाता, वह कुछ भी परियाप्त नहीं पाता करता है